MS Word के Insert टैब में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे tables का, जो ज़्यादातर MS Word में अपने डे टू डे वर्क में यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो दोस्तों आज मैं शेयर करने वाला हूँ my favourite top seven interesting tips and tricks for MS Word table, जो आपके ऑफिस का काम बहुत ही यहाँ पे आसान कर देगी। सारी जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ बहुत ही यूनिक होने वाली हैं और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं, तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
आइए दोस्तों जान लेते हैं MS Word की फर्स्ट इंपॉर्टेंट tables की ट्रिक, जो कि होता है आपका रिपीट एंड हेडर रो। मतलब अगर आपका टेबल मल्टीपल शीट्स में जा रहा है और अगर आप चाहते हैं जो आपकी टॉप की हेडर रो है वो हर पेज में यहाँ पे रिपीट हो, तो उसके लिए एक बहुत ही सिंपल सी सेटिंग है। जस्ट आप यहाँ पे हेडर रो पे क्लिक करिए अपने टेबल के और जाइए यहाँ पे टेबल लेआउट के टैब में, क्योंकि देखिए टेबल डिज़ाइन और टेबल लेआउट का टैब एक्टिवेट हो जाता है जैसे आप कोई भी टेबल बनाते हैं MS Word में। उसके बाद आपको डाटा ग्रुप में ही ऑप्शन मिलेगा रिपीट हेडर रो का, आप इस पर क्लिक कर लीजिए तो आप देखेंगे आपकी हेडर रो हर पेज में यहाँ पे रिपीट हो जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे सेकंड इंपॉर्टेंट ट्रिक की तरफ MS Word के टेबल की। वो होता है कि आपने जो स्प्लिट डाटा है या स्प्लिट रो है उसको ग्रुप कैसे करना है। जैसे कि आप देख, देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास MS Word का टेबल है और ये वाला पॉइंट फाइव है। ये वाला पॉइंट फाइव देखिए पेज वन पे भी आ रहा है और पेज टू पे भी जा रहा है। अब आप चाहते हैं यहाँ पे जो पॉइंट ये वाला फाइव है ये एक ही शीट पे आए, मतलब ग्रुप हो जाए, ये स्प्लिट ना हो, तो उसके लिए एक बहुत ही सिंपल सी सेटिंग है। जस्ट आप अपने टेबल को सिलेक्ट कर लीजिए। तो टेबल को सिलेक्ट करने के लिए या तो देखिए जो आपका क्रॉस बार है, मतलब जो फोर स्क्वायर है या फोर एरोज है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए, तब भी देखिए पूरा टेबल सिलेक्ट हो जाएगा। या दूसरा तरीका यह है कि आप टेबल लेआउट में जाइए, सिलेक्ट में जाइए और सिलेक्ट ऑल कर लीजिए, मतलब सिलेक्ट टेबल कर लीजिए, तो आपका देखिए टेबल यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है टेबल लेआउट के टैब में ही प्रॉपर्टीज़ में, और जैसे आप रो टैब पे क्लिक करेंगे आपको ऑप्शन मिलेगा allow rows to break across pages, आपने इसको अनचेक कर देना है। देन ओके प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे जो पॉइंट फाइव है वो एक ही शीट पे ग्रुप हो गया है, ना कि वो स्प्लिट हुआ है। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे third important MS Word की tables की ट्रिक की तरफ। अब ये वाली MS Word की tables की जो ट्रिक है वो कब काम आती है, जब ज़्यादातर आप MS Word में नंबर्स का यूज़ कर रहे हैं, ख़ास तौर पर जब आपने यहाँ पे सीरियल नंबर इंसर्ट करने हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने स्टूडेंट का डाटा लिखा है और हम यहाँ पे सीरियल नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं। तो उसके लिए दोस्तों अगर हम मैनुअली लिखेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इसके लिए जस्ट मैं क्या करता हूँ, अपने सारे सेल्स को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, मतलब सारी रोज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद सीरियल नंबर इंसर्ट करने के लिए मैं जाता हूँ होम टैब में और यहाँ पे नंबरिंग का ऑप्शन मिलता है। तो जस्ट मैं यहाँ पे अपनी नंबरिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे आपके सारे सीरियल नंबर इंसर्ट हो गए हैं। अब ये थोड़े सेंटर में आ गए हैं, तो इसको आपने लेफ्ट हैंड साइड इंडेंट करना है। तो जस्ट मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करके राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे एडजस्ट लाइन इंडेंट का, जस्ट आप इस पर क्लिक करिए और जो पोजीशन है नंबर पोजीशन इसको ज़ीरो कर दीजिए और नीचे जो टेक्स्ट इंडेंट का है वो भी ज़ीरो कर दीजिए और फॉलो नंबर विद इसमें आप कर दीजिए nothing and then okay press करिए। तो आप देखेंगे आपके सारे serial number left hand side indent हो गए हैं। अब आप जब भी यहाँ पे देखिए नई रो Insert करेंगे, जैसे कि मैंने टैब बटन प्रेस किया तो आप देखेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके सीरियल नंबर Insert हो गए हैं। और जैसे ही अगर मैं देखिए कोई यहाँ पे सीरियल नंबर डिलीट कर लेता हूँ, जैसे ऊपर के तीन रो से मैं डिलीट कर लेता हूँ, ठीक है, जैसे कि ये वाला डिलीट कर लिया, तो आप देखेंगे आपके सीरियल नंबर ऑटोमेटिकली अपडेट भी होते रहे हैं। अब अब यही वाला सेम काम आप यहाँ पे फॉर्मेट पेंटर की मदद से भी कर सकते हैं, जैसे कि ये वाले सीरियल नंबर मिसिंग है तो आप यहाँ पे देखिए मैनुअली भी लिख सकते हैं या फॉर्मेट पेंटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, अपने यहाँ पे पूरे सेल को सिलेक्ट करता हूँ, जैसे कि ये वाला, और इसको राइट क्लिक करके यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद होम टैब में जाके फॉर्मेट पेंटर पे मैं जस्ट दो बार क्लिक करता हूँ और जहाँ पे मैंने सीरियल नंबर डालना है वहाँ पे क्लिक किया तो आप देखेंगे सीरियल नंबर वन आ गया, टू आ गया, थ्री आ गया और नीचे के देखिए आपके ऑटोमेटिकली सीरियल नंबर अपडेट भी हो गए हैं। इससे बाहर आने के लिए मैं एस्केप बटन प्रेस करता हूं तो आप इससे बाहर भी आ जाएंगे। तो दोस्तों है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्रिक। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट ट्रिक की तरफ एम एस वर्ड के tables की। अब एम एस वर्ड की टेबल की नेक्स्ट ट्रिक ये है कि जैसे कि अगर आपने एम एस वर्ड में कोई टेबल बनाया है, इसमें कोई फॉर्मेटिंग करी है, जैसे कि यहाँ पे मैं इसका कलर देखिए जैसे येलो कर लेता हूँ या कुछ और कर लेता हूँ, ठीक है, और इसमें थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ। अब आप चाहते हैं यहाँ पे सेम यही वाला टेबल नेक्स्ट टाइम जब मैं एम एस वर्ड का डॉक्यूमेंट ओपन करूँ तो सेम यही वाला टेबल इसी फॉर्मेटिंग में आ जाए। इसके लिए दोस्तों आप एम एस वर्ड में इस टेबल को आप सेव कर सकते हैं टेम्पलेट के तौर पर, ताकि आप जब भी एम एस वर्ड ओपन करें या किसी भी डॉक्यूमेंट को आपका सेम टेबल यूज़ करना पड़े तो आप यूज़ कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो उसके लिए सबसे पहले टेबल को सिलेक्ट करना होगा। तो जस्ट मैं यहाँ पे फोर स्क्वायर है, आप इस पर क्लिक करिए तो पूरा टेबल सिलेक्ट हो गया। और उसके बाद यहाँ पे जाइए Insert में और यहाँ पे ऑप्शन मिलता है tables का। Tables में जाके आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा क्विक tables का। तो जस्ट मैं देखिए ये वाला ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, save selection to quick table gallery. Just मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे मैं नाम डाल सकता हूँ अपने टेबल का, लेट से मैं डाल नाम डाल देता हूँ स्टूडेंट डाटा, और यहाँ पे मैं गैलरी लिख लेता हूँ tables ही, ठीक है, एंड then okay press करता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे जैसे आप tables में जाएंगे, क्विक tables में जाएंगे और देखिए नीचे स्क्रॉल करेंगे, देखिए स्टूडेंट के नाम से ये वाला डाटा आ गया है। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे ये वाला टेबल भी आपका ऑटोमेटिकली Insert हो गया है आपके एम एस वर्ड के डॉक्यूमेंट में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एम एस वर्ड के tables की ट्रिक की तरफ। अब जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे इस ट्रिक में क्या है कि जैसे कि आपने यहाँ पे कोई डाटा लिखा है एम एस वर्ड के टेबल में और आप चाहते हैं यहाँ पे जो सेल्स जो हमने यहाँ पे डाटा है, ठीक है, सेल्स को की मार्जिन को सेट करना, मतलब हम चाहते हैं यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट देखिए टॉप से इतना गैप होता है, लेकिन हम चाहते हैं यहाँ पे जो टेक्स्ट है वो थोड़ा नीचे से शुरू हो और इसकी मार्जिन की सेटिंग हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ कहीं पे भी अपने टेबल में और उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है टेबल लेआउट के टैब में, आपको एक ऑप्शन मिलता है सेल मार्जिन का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप मार्जिन सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं टॉप से ज़ीरो पॉइंट वन इंच का यहाँ पे गैप रखना चाहता हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे ओके किया तो आप देखेंगे सारी जगह आपके यहाँ पे टॉप से यहाँ पे मार्जिन छूट गया है। वैसे लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड से भी आप मार्जिन सेट करना चाहते हैं वो आप ईजिली कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं यहाँ पे किसी पर्टिकुलर सेल में ही मार्जिन सेट हो, सारे टेबल में सेट ना हो, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो उसके लिए जस्ट आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लिक करिए कहीं पे भी टेबल में और उसके बाद जाइए यहाँ पे टेबल की प्रॉपर्टीज़ में, मतलब पेज लेआउट के टैब में जाके प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है सेल के टैब में और नीचे जाना है ऑप्शंस में। ऑप्शंस में जाने के बाद आपको एक यहाँ पे लिखा आ जाएगा same as the whole table, आपने इसको अनचेक कर देना है और जितना भी आपको मार्जिन चाहिए उस सेल पर्टिकुलर सेल में वो आपने यहाँ पे सेट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ let's say 0.3 inch and then again मैं यहाँ पे ओके प्रेस करता हूँ एंड ओके प्रेस करता हूँ। तो आप देखेंगे जो आपका फर्स्ट वाला सेल है इसमें यहाँ पे मार्जिन देखिए ज़्यादा आ गया और इसमें उतना ही था, मतलब 0.1 इंच का यहाँ पे मार्जिन था जो हमने पहले सेट किया था। तो इस ढंग से आप यहाँ पे सेल की मार्जिन को रिसाइज कर सकते हैं MS Word के टेबल में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक की तरफ, जो कि होता है कि जब भी आप MS Word में कोई भी डाटा पेस्ट करते हैं, जैसे कि मैं ये वाली देखिए लाइन सेलेक्ट करके कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, तो आप देखेंगे जो सेल की जो विड्थ है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो गई है। लेकिन आप अगर आप चाहते हैं यहाँ पे जो सेल की विड्थ है वो उतनी ही रहे और आपका जो मैटर है वो यहाँ पे पेस्ट हो जाए, तो उसके लिए आप यहाँ पे ऑटोमेटिक जो विड्थ सेट है उसको डिसेबल करके ये वाला काम कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों जैसे मैंने देखिए अभी कंट्रोल जेड किया, फिर आपने यहाँ पे जाना है टेबल लेआउट के टैब में ही ऑप्शन मिलेगा प्रॉपर्टीज़ का और यहाँ पे इस बार सेलेक्ट करना है टेबल टैब। टेबल टैब में जाने के बाद आपने नीचे जाना है ऑप्शंस में और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा automatically resize to fit content, आपने इसको अनचेक कर देना है, then okay press करना है and then again okay press करना है। अब आप जब भी देखिए टेक्स्ट यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो आपका टेक्स्ट आपके सेल के हिसाब से ही पेस्ट होगा, ना कि जो आपका सेल है या जो आपका कॉलम है वो रिसाइज होगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे tables की लास्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक की तरफ। अब जैसे कि देखिए अगर आपने न्यू रो या न्यू कॉलम इंसर्ट करना है MS Word के टेबल में, तो देखिए न्यू रो इंसर्ट करनी है तो आप देखिए रो के बिल्कुल एंड में क्लिक करिए और टैब बटन प्रेस करेंगे तो देखिए न्यू रो इंसर्ट हो जाएगी लास्ट में। और अगर आपने किसी दो रोज़ के बीच में न्यू रो इंसर्ट करनी है तो उसके लिए देखिए रो के देखिए यहाँ पे जाइए, देखिए प्लस का निशान आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करिए तो देखिए न्यू रो इंसर्ट हो जाएगी दोनों के बीच में। उसी ढंग से अगर आपने कॉलम इंसर्ट करना है तो जस्ट आप यहाँ पे कॉलम के देखिए बिल्कुल कॉर्नर में जाइए और प्लस का निशान मिल जाएगा, तो आप इस पर क्लिक करिए तो देखिए नया कॉलम भी यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। तो इस ढंग से आप दोस्तों यहाँ पे न्यू रो या न्यू कॉलम इंसर्ट कर सकते हैं MS Word के tables में।
तो दोस्तों अगर आपको ये वाली वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है और अगर आप सीखना चाहते हैं MS Word और भी डिटेल में, तो आप हमारा MS Word का यहाँ पे ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। जस्ट आप हमारी मोबाइल ऐप डाउनलोड करिए जो कि है creative learning by Ritesh play store से, और हमारा इस कोर्स में एनरोलमेंट कर लीजिए बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में।
जैसे आप इनरोलमेंट करेंगे आपको सारी वीडियोस का लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा, जिनको आप स्टेप बाय स्टेप देख के अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। साथ में व्हाट्सएप सपोर्ट मिलेगा और लाइफ टाइम कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसको आप यहाँ पे अपनी अच्छी जॉब पाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी कर लीजिए इस कोर्स पे एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही में हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना दोस्तों मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अपने अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। Until then good bye, take care.